तो रोज की तरह मैं जैसा ही सोगे उठा तो सबसे पहला जो है मैंने ब्रस कर लिया और ब्रस करने का बाद दोस्तों जैसे की घर में पानी भरना पड़ता है उसलिए ये पानी लाके अभी यहाँ घर में भर रहा हूँ ये मेरा डेली का काम है मेरा सुबह जो है वो पानी भरना से स्टार्ट होता है और साम को ही खतम होता है दिन में दो बार ऐसे ही पानी भरना हो गया और अभी देखिए ये पानी गिर रहा है इसलिए मेरी माँ चुला जला के इस कोने में रख दी है लो दोस्तों मैं आपका दोस्तानीत बार स्वागत करता हूं फिर से मेरे नई ब्लॉग पे तो आज दोस्तों फ्रेस हो जाने का बाद मैं थोड़ा सा पूजा कर लिया है घर में और फुजा हुझा करने का बाद मेरे अभी जाना था लेकिन बारीस इधर कल राज से जो है कंटीनिव पारीस हो रहा है लग रहा है कि घर्जाहं निकलने पाऊंगा तो फेस हो जाने का बाद में सबसे पहला जो है मैं थोड़ा सा जाता हूं और चाई पी लेता हूँ अभी तो ये इधर इधर मेरी मां जो है वो चुलह में इधर रोटी बना रही है सुबा का जो नास्ता है वो रोटी ही अच्छा लगता है तो रोटी हो गया है, अभी मैं जाके नास्ता कर लेता हूँ, और नास्ता करने के बाद अभी ये चुला पे थोड़ा सा चाई गरम कर लेते हैं, चाई गरम हो जाने के बाद थोड़ा सा चाई पीलूँगा मैं, और यहाँ ये सबजी वाली जो दादी है, वो सबजी लेके आ चुकी है घर पे तो ये मिठू लोंग के लिए अभी ये नया जगा बना दिये हैं रहने के लिए देखिए ये सब दोनों मिठू अभी आराम से उपर में ही रहेंगे जब नीचे थे तो कुत्ता लोंग से डर रहता था हमेशा में बारिस का वजह से मैं अभी रुका हुआ थोड़ा मार्किट तरफ जाता लेकिन कभी ये बारिस चुटेगा और ना जाने कभ मैं घर से निकल के जा पाऊंगा अब पानी जो है उतना ज्यादा स्पीड भी नहीं है लेकिन इतना पानी में भी मैं भीग जाऊंगा तो देखते हैं थोड़ा देर वेट करते हैं अगर पानी आकर छूट जैसे ही छूटेगा तब मैं निकल जाऊंगा यहां से तो लग रहा है बारिश जो है वो तो छूटने वाला है नहीं तो उसलिए मैं अभी निकल के चले जाता हूं ने तो ये फिर मेरा काम थिरूब जाएगा तो देखिए आभी कैसा बारिश जो है यह हलका हलका बारिश हो रहा है और हम लोग अगर पानी चुटेगा अगर हम लोग अगर वेट करते तो तो साइद हम लों का काम भी नहीं होता तो उसलिए हम लोग क्या कि है कि चाहता पकड़िया भी जा रहे हैं ये मार्केट तरब और आज का मौसम जो है दोस्तों लग रहा है कि आज पुरा दीन भर ऐसा ही मौसम रहेगा तो मैं बारिस के लिए ये डर रहा था कि कहीं मौबाइल भीगना जाए अगर मौबाइल अगर भीग जाएगा तो फिर बात में प्रोब्लम हो सकता है तो अभी तोड़ा तोड़ा पानी में भी आधा भीग चुका हूं मैं और मुझे तो लगता है कि वहां से आते आते पुरा ही भीग जाओंगा तो अभी जाओंगा तो अभी जाओंगा तो फारिस के लिए जाओंगा तो सबसे पहला जो है मैं बिटीम चॉप केया था और बिटीम चॉप Ground में मेरा काम नहीँ तो वह से फिर मेरे को बंबभई चॉप का जाना पड़ा तो वही जा रहा हूं अभी और देखते हैं यहां पर भी मेरा काम होगा या नहीं मार्किट से अभी मैं आ चुका हूँ दोस्तों और बारिस का भी देखिए कैसा है जो घर से निकलने का टाइम में बारिस छूट नहीं रहा था लेकिन जैसा ही हम मैं काम खतम करके यह घर रिटन आ गया तो अभी बारिस छूट चुका है और अभी यह खाना खाने के लिए यह टमाटर का चटनी बना रहे हैं तो बारिस में भी भी चुका था मैं उसलिए कपड़ा उपड़ा भी चेंज कर दिया हूँ मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो दोस्तो लाइक कमेंट से और सस्क्राइब कर दीजे और बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजे ताकि मेरा वीडियो का हर नोटिफिकेशन आप तक पहुसते रहेगा